248 रुपये का शेयर बढ़कर 1025 रुपये पर आ गया। कम समय के निवेश पर 313% का रिटर्न। यूपी की है company stock nucleus software exports limited nucleus software nucleus ने पिछले 3 सालों में निवेशकों को 300% से अधिक रिटर्न दिया है। स्टॉक 23 जून 2020 को 248.2 रुपये पर बंद हुआ था। पिछले सत्र 23 जून 2023 में बढ़कर 1025 रुपये हो गया था। यानी इस अवधि के दौरान निवेशकों को 313% रिटर्न मिला है। इसकी तुलना में सेंसेक्स 3 साल में 77.76% बढ़ा है। हालांकि आज सोमवार 26 जनवरी को कंपनी के शेयर 1020.05 रुपये पर ट्रेड कर रहे हैं। इस साल YTD में यह शेयर 160.88% का रिटर्न दिया है। वहीं पिछले एक साल में इसने 161.89% और 5 साल में 176.31% का रिटर्न दिया है। 23 जून 2022 को स्टॉक 52 सप्ताह के निचले स्तर 358.95 रुपये और 6 जून 2023 को 52 सप्ताह के उच्चतम स्तर 1256 रुपये पर पहुंच गया। शेयरों का हाल। तकनीकी रूप से स्टॉक का रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स RSI 54.6 पर है, जो दर्शाता है कि यह न तो ओवरबॉट और न ही ओवरसोल्ड जोन में कारोबार कर रहा है। Nucleus Software Exports शेयरों का बीटा 1.1 है, जो एक वर्ष में उच्च अस्थिरता का संकेत देता है। पिछले वित्त वर्ष की मार्च तिमाही में Nucleus Software Exports ने मार्च 2022 को समाप्त तिमाही के दौरान 18.29 करोड़ रुपए के मुकाबले 67.65 करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ कमाया है। दिसंबर 2022 को समाप्त तिमाही के दौरान 153.04 करोड़ रुपए के मुकाबले चौथी तिमाही में बिक्री बढ़कर 206.2 करोड़ रुपए हो गई। मार्च 2023 तिमाही में एबिटडा मार्जिन भी तेजी से बढ़कर 40.2% हो गया, जबकि एक साल पहले की अवधि में यह 28.3% था। Nucleus Software Exports ने FY23 के लिए प्रति शेयर 10 रुपये का फाइनल डिविडेंड घोषित किया। कंपनी के बारे में nucleus software exports finance service को लोन और लेन देन बैंकिंग प्रोडक्ट सेवाएं देती है। यह बैंकिंग और वित्तीय सेवाओं BFS क्षेत्र में व्यावसायिक संस्थाओं के लिए सॉफ्टवेयर उत्पाद और सॉफ्टवेयर सेवाओं के विकास और मार्केटिंग के व्यवसाय में लगा हुआ है। कंपनी की ऑपरेशनल यूनिट नोएडा, उत्तर प्रदेश में है।